नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha astro jyotish में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रेवती नक्षत्र के बारे में। इससे पहले हम लोग भृगु संहिता पूरी कर चुके हैं। कोई भी व्यक्ति अपने लग्न अनुसार अलग-अलग भावों में अलग-अलग ग्रह के फल को जानना चाहता है तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएं, जहां आपको संपूर्ण भृगु संहिता प्लेलिस्ट मिलेगी और एक हज़ार चौवन अलग-अलग वीडियो हैं। आप अपने लग्न अनुसार ग्रह का फल जान सकते हैं। नक्षत्र सीरीज़ में दोस्तों वैसे सत्ताईस नक्षत्र माने जाते हैं, ये अंतिम नक्षत्र है रेवती नक्षत्र। और अभिजीत नक्षत्र को वैसे जो तेरह डिग्री बीस मिनट का जो अलॉटमेंट होता है एंगल कोण में, या कह सकते हैं ज़ोडिएक या भौचक्र में, वो तो नहीं मिला हुआ है, यानी उन्हीं नक्षत्रों से निकाल के कुछ पार्ट दिया हुआ है। आ, तो हम अभिजीत नक्षत्र को ये ज़रूर कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं वो एक स्पेशल एडवांटेज दे देता है। जैसे दशम भाव में आ, जब हम बात करते हैं सूर्य सबसे जब बली होता है, और कालपुरुष की कुंडली के साथ भी अगर हम संबंध बनाकर देखते हैं तो कहीं ना कहीं पूर्व भाद्रपद का जो आखिरी हिस्सा है वो कहीं ना कहीं अभिजीत को दिया हुआ है। तो ध्यान रखना, इसलिए उसका जो बल है वो काफ़ी बढ़ जाता है। तो बस इतना ध्यान रखना है कि कहीं ना कहीं जब अभिजीत की बात आती है, अभिजीत चाहे मुहूर्त की बात है, चाहे अभिजीत नक्षत्र वैसे मुख्य रूप से नहीं माना जाता है, लेकिन उसको एक, एक समझाने की दृष्टि से कि इतना वो एक अलॉटमेंट समझना चाहे तो उसका मुख्य रूप से दशम भाव के साथ संबंध है, या कहें कर्म प्रधान जीवन, जो मुख्य रूप से प्रैक्टिकल सोच की बात करता है। सूर्य अगर दशम भाव में है तो कहते हैं कि भाई जातक का जो सामाजिक प्रतिष्ठा है वो सूर्य के समान चमकता है। तो वही दोपहर बारह बजे के आसपास जब जन्म होता है तो वो अभिजीत मुहूर्त माना जाता है। ऐसे ही रात्रि में भी जब मिलन होता है, कहीं अर्धरात्रि होता है, तभी भी अभिजीत का प्रभाव दिखाई देता है। हम कोशिश करेंगे कि अभिजीत नक्षत्र के लिए एक अलग वीडियो रिकॉर्ड कर पाएँ। हालांकि अभिजीत मुहूर्त के लिए हम ऑलरेडी एक वीडियो रिकॉर्ड कर चुके हैं। तो आइए इस सीरीज़ का अंतिम नक्षत्र रेवती नक्षत्र। वैसे इसका अर्थ बहुत अच्छा है, कहीं ना कहीं बढ़ाने वाला, क्लियर हो गया, संपदा बढ़ाने वाला। हालांकि इसमें दोनों चीज़ें हैं। अब ये आखिरी नक्षत्र है और कहीं आखिरी राशि का आखिरी हिस्सा है। तो जहाँ तक बात है, जब आदमी सब प्रकार से तृप्त हो जाता है सांसारिक, तो फिर उसको कहीं ना कहीं चाह होती है इस तृप्ति से ऊपर की बात। तो इसलिए उसको कहीं ना कहीं हम डिपार्चर ऑफ सोल के साथ भी अटैच करके देखते हैं कहीं ना कहीं इसको, क्योंकि जब जहाँ सिंबल की बात आती है वो मत्स्य या कहें जो मीन राशि का सबसे अधिक प्रभाव कहें इस नक्षत्र ने लिया हुआ है, क्योंकि मीन राशि का भी सिंबल क्या है, दो विपरीत मत्स्य या मछलियां। तो इसमें ये ध्यान रखना है कि ये सांसारिक सुख को भी बताती हैं और माने प्रलय और सृजन दोनों को मत्स्य अवतार, या कहीं जब कभी भी आप मत्स्य पुराण के बारे में, इनफैक्ट रेवती नक्षत्र के उपचार में भी कहा जाता है कि आप मत्स्य भगवान को भजें, केतु के स्ट्रक्चर को जानें। क्लियर होगा? के, केतु को आ, देखने में ऐसा अवधूत जैसा दिखाई देता है, और बारहवें भाव का जो एक विषय है मोक्ष, वो केतु का पूरी तरह से एजेंडा वही कि डिटैच करना सभी चीज़ों से, तो ये कहीं ना कहीं यहाँ भी दिखाई देता है। तो सांसारिक सुखों में भी मीन राशि वाले माहिर होते हैं, और कहीं ना कहीं जहाँ डिपार्चर ऑफ सोल के बाद इनकी जो लेखनी भी होगी, इनके जो विचार भी होंगे, उसमें कहीं ना कहीं आदमी का मृत्यु पर विजय की कल्पना होगी कि भाई कुछ ऐसा कार्य किया जाए कि मृत्यु को जीत लिया जाए। क्लियर? तो उसको ध्यान रखना है कि हम इसको मत्स्य अवतार के साथ जोड़ रहे हैं, और हम astrology में मत्स्य अवतार मानते हैं केतु का रिप्रेजेंटेशन। क्लियर? तो वो भी ध्यान रखना है कि ये भावना तो रहेगी रहेगी। जन्माक्षर होता है दे दो चा ची, जो चौथा चरण है जिसका चंद्रमा जो है मीन राशि के आखिरी पड़ाव में आता है, या कहीं मीन राशि के 26 डिग्री 40 मिनट से थोड़ा ऐसे एक्सीड कर गया है और 30 मिनट तक अगर मीन राशि, तो एंड वाला जो चरण पड़ता है इस नक्षत्र का, उसको हम मानते हैं कि भाई वो, हालांकि नक्षत्र गंडांत में तो ठीक है वो नक्षत्र आता ही है रेवती नक्षत्र, लेकिन बोलता है ना गंडमूलों का जो विशेष प्रभाव है, हम गंडमूल को हम किस प्रकार से जानते हैं, अभी गंडमूल किसे कहते हैं? जहां भी अग्नि और जल तत्वों का मिलन होता है। ध्यान रखना आपको, हर नक्षत्र को भी हम चार चार हिस्सों में बांटते हैं, तो अब कभी आप थोड़ा और डीपली जाएंगे तब आपको पता लगेगा, और कोशिश करेंगे हम इस चीज़ को एक अलग से इस चीज़ को बताने का भी, क्योंकि अपना एक राशि का भी तत्व होता है, और राशि का तत्व कैसे निर्धारित होता है, जो उसको नौ अलग अलग चरण दिए जाते हैं नक्षत्रों के, उनमें जो सबसे ज़्यादा, मिसाल के तौर पर मेष राशि अग्नि तत्व प्रधान क्यों है, जबकि मेष के अंदर तो वायु तत्व के भी गुण है, उसके अंदर कहने जो उसके नौ चरण अलग अलग हैं, उनमें तीन चरण जो डोमिनेट कर रहे हैं वो किसके पड़ जाते हैं, अग्नि के, क्योंकि चारों तत्वों को यहाँ देखा जाता है। ध्यान रखना, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो मोक्ष को हम जल तत्व के साथ जोड़ रहे हैं, और जहाँ अर्थ की बात आती है हम कहीं ना कहीं पृथ्वी तत्व के साथ जोड़ते हैं, और काम को हम कहीं ना कहीं वायु से, और धर्म को हम अग्नि से जोड़ते हैं। तो ये चारों हर nakshatra के चारों चरण में आते हैं, धर्म अर्थ काम मोक्ष, धर्म अर्थ काम मोक्ष, यानी अग्नि, पृथ्वी, वायु और जल। तो जिस राशि में तीन तत्व आ जाते हैं, यानी वो डोमिनेट कर जाता है। बाकी के अगर आप खुद से मैथ्स जानते हैं तो खुद समझ जाएंगे भाई नौ में इन नौ मतलब राशि के, जब कभी भी हर राशि की बात आएगी तो हर राशि में नौ चरण पड़ेंगे, तो नौ चरणों में हमें चारों तत्व देने होंगे। तो जो तत्व तीन बार आएगा वो राशि का तत्व प्रीडोमिनेंट कर जाएगा। तो इस प्रकार से समझना है कि वैसे हर तत्व मौजूद है राशि में, ऐसा नहीं कि मेष राशि में जल तत्व के गुण मौजूद नहीं है, नहीं, लेकिन डोमिनेट कर जाता हूं। नौ चरणों में तीन चरण आ जाते हैं अग्नि तत्व के, इसीलिए मेष राशि प्रखर होकर उस अग्नि तत्व की बात करने लग जाती है। तो गंडमूल जहां आता है, गंडमूल का अर्थ होता है मुख्य रूप से जहां पर शुरुआत और अंत मिलन हो रहा है, मुख्य रूप से जल और अग्नि का मिलन हो रहा है, इसको ध्यान रखना है, नॉट राशि। ध्यान रखना है nakshatra के जो चरण हैं इनको हम चार चार में डिवाइड करते हैं, जैसे इसके चार चरण हैं, तो इस प्रकार से धर्म अर्थ काम मोक्ष। तो जहां पर भी मोक्ष वाला पार्ट और आ, धर्म वाला पार्ट जुड़ेगा, इसी को बोलेंगे हम ये nakshatra गंडांत है। और इसमें सबसे ज्यादा प्रभावित गंडमूल क्या माना जाता है, इसका आखिरी चरण। जैसे मेष राशि में जो आ, हम बात करते हैं शुरुआत वाला पार्ट, यानी अश्विनी nakshatra, तो अश्विनी nakshatra आ रहा है वो अग्नि, क्लियर हो गया, क्योंकि उसको चार में बांटेंगे तो हम धर्म अर्थ काम मोक्ष। और अगर उसको रिवर्स करके देखते हैं तो ये ची अक्षर जो है, जो मोक्ष यानी जल तत्व की बात करता है, नेक्स्ट अगर रिपीटिव ऑर्डर में जाएंगे तो किसके साथ मिल जाएगा ये ये मोक्ष धर्म के साथ मिलेगा। यही इसको बोलते हैं nakshatra गंडांत, जहां मोक्ष और अग्नि तत्व का मिलन होता है। क्लियर? इसीलिए उसको शुभ कार्यों में त्याज्य माना जाता है, यानी मुहूर्त के समय। किसी जातक का जन्म अगर गंडमूल में हुआ है, जैसे किसी का जन्म अक्षर चंद्रमा का गोचर इस प्रकार से था कि आपका प्रसिद्ध यानी जो नॉट फेमस नेम, आपका जो सीक्रेट नेम है, आपका जो kundli का नामाक्षर है वो ची से है, तो आप गंडमूल में जन्म हुआ है। तो अपने लिए तो ठीक है जातक, उसके साथ में रहने वाले लोगों का कुछ मामले में अहित होता है, जैसे पिता, माता, चाचा पक्ष। तो लेकिन जब वो, वो बड़ा हो जाता है तो अपने लिए उसका प्रसिद्धि बहुत होती है। जैसे अगर हम बात करते हैं मिर्ज़ा गालिब। तो मिर्ज़ा गालिब का भी जीवन कुछ ऐसा ही रहा कि भाई पिता हालांकि कहीं ना कहीं राजा के लिए काम करते थे और चाचा भी इस प्रकार से, तो पिता का जन्म के कुछ समय के बाद ही उनका देहावसान हो गया, फिर चाचा ने उनको रखा, उनका देहा देहांत हो गया। तो शुरुआती फेज थोड़ा सा टफ माना जाता है नक्षत्र गंडांत में। ध्यान रखना इसमें नक्षत्र गंडांत का कौन से पार्ट पर हमें थोड़ा सा जोर देना, स्ट्रेस देना, चौथा चरण, और इसी चरण को अवॉइड करना आपको कोई मुहूर्त के लिए। इसमें वैसे रेवती नक्षत्र में हमें कोई कहते हैं शुभारंभ, कोई ऐसा भव्य शुभारंभ नहीं करना चाहिए। हालांकि मृदु है, इसमें कोई दो राय नहीं कि प्रकृति से हम तय करते हैं कि भाई इसका उपयोग हम अच्छे शुभ कामों में कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक मृदु यानी शुक्र के एंटरटेनमेंट वाली जहां बात आती है वहां के लिए ठीक रहेगा ये। लेकिन जहां कोई बात ऐसा हो कि भाई पूरे जीवन का एक महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है, तो उसमें कोशिश करनी चाहिए कि इसके चौथे चरण को हम अवॉइड करें मुहूर्त के दौरान। देवता इसके पुषाण आदित्य, ध्यान रखना है अदिति के ही ये पुत्र हैं, एक प्रकार से सूर्य का आप ब्रदर कह सकते हैं, भाई कह सकते हैं, लेकिन सूर्य की तरह तीक्ष्णता नहीं है इनकी ऊर्जा में। हम इनको ये भी कह सकते हैं हर जातक का या हर व्यक्ति के साथ जो देवताओं के एक अंगरक्षक के रूप में रहते हैं वो है पुषाण आदित्य। क्लियर हो गया? यानी आपकी यात्रा के दौरान मुख्य रूप से इनको यात्रा, परिवहन और इस प्रकार के सभी कार्यों के साथ जोड़कर देखना है जहां भी एक मूवमेंट दिखाई देती है तो उसमें आपको अंगरक्षक की भूमिका में रहते हैं। आपके जो भी सद्कर्म हैं, आपके जो अच्छे कर्म हैं, उनसे आपकी रक्षा के लिए सदैव तत्पर रहते हैं पुषाण आदित्य। तो उनके देवता के स्वरूप को जानना है। प्रतीक दो मछली नगाड़ा, इस प्रकार से मत्स्य को भी अगर आपने पढ़ा हो, ये विष्णु का अवतार, प्रलय और उसके बाद सृजन, उस प्रकार का रूप रहता है। तो मत्स्य अवतार पढ़ने से आदमी को बड़ी जल्दी एक प्रकार से दोनों चीज़ इसमें शामिल है, संसार से डिटैचमेंट भी हो जाता है। और ये भी बात समझ समझ में आती है कि भी सप्त ऋषियों ने जब प्रलय आई तो आगे सृष्टि सही चलती रहे तो सभी प्रकार की वस्तुओं का संग्रह कर उस नौका में बैठे जिसको विष्णु अवतार मत्स्य ने खींचकर उसकी उनकी रक्षा की। तो ध्यान रखना है कि वो प्रलय और सृजन दोनों का प्रतीक है। मत्स्य सिंबल अच्छा माना जाता। आप जो भी स्पेशली ये जातक हैं, और ये तो इस राशि की पुष्टि कर रहा है, यानी डबल राशि का भी यही सिंबल है और इस रेवती नक्षत्र का भी यही सिंबल है। तो कोई भी चाहे फिश सिंबल लगाएं और आसपास कहीं आपके जल में कहीं मछलियाँ, उनको आप कुछ इस प्रकार से दाने डालें तो बहुत बढ़िया रहेगा। बात करते हैं इसके प्रतीक की। इसमें नगाड़ा भी शामिल है, तो नगाड़े को भी हम इस प्रकार से उत्सव के लिए भी देखते हैं और हमें ये भी बात समझ में आती है कि किसी प्रकार कोई भी, चाहे हम गरुड़ पाठ करें या मोक्षा की बात करें, बिना ध्वनि उच्चारण के या बिना कोई चीज़ के गायन वादन बजाए हम किसी दर्शन शास्त्र, कोई मोक्ष दर्शन की भी बात आती है, वहाँ भी नाद का बड़ा महत्व है। वहाँ भी नाद, चाहे वो आ, अंदर से उत्पन्न होने वाले नाद की बात करें और चाहे बाहर से उत्पन्न होने वाले नाद। कभी हम मोक्ष के लिए बैठते हैं या कहीं अपने ट्वेल्थ हाउस की बात करें, कुंडलिनी जागरण विषय के लिए बैठते हैं, तो अंदर एक नाद सुनाई देता है। इसी प्रकार का नाद स्वर नगाड़े में धम वो स्वर, तो इसके साथ भी इसको जोड़कर देखा जाता है। दिशा, उत्तर दिशा इस नक्षत्र का दिशा माना जाता है। गोत्र, ऋषि क्रतु के साथ संबंध जोड़कर देखना है, जो ब्रह्मा जी के मानस पुत्र रहे। ऋषि क्रतु का कहे जाते हैं कि इनके साठ हजार इनके पुत्र रहे, बाल खिल्ल के नाम से सिक्सटी थाउजेंड। और कहते हैं कि सूर्य को बल देने वाले हैं बाल खिल्ल। और कहते हैं बाल खिल्ल की ही प्रेरणा से या कहीं इन्हीं के आशीष से ही आ, गरुड़ और अरुण भगवान की उत्पत्ति हुई। क्लियर होगा? गरुड़ आप जानते हैं विष्णु भगवान के वाहन, जो एक प्रकार से कह सकते हैं सौतेले भाई थे नागों के, वासुकी तक्षक इनके सौतेले भाई, और अरुण भी जो गरुड़ के सगे भाई थे और नागों के सौतेले भाई। तो अरुण के बारे में कहा जाता है इनका ऊपर वाला हिस्सा बड़ा पुष्ट होता है, लेकिन नीचे वाला हिस्सा थोड़ा सा कमज़ोर होता है। तो वो इन्हीं के प्रेरणा से उत्पन्न हुए जो भगवान सूर्य के आ, सारथी माने जाते हैं। तो, तो इनका सूर्य को भगव जो बढ़ाने में बहुत बड़ा योगदान माना जाता है ऋषि क्रतु का। तो ये इनका, इन जातकों के साथ भी इनका संबंध जोड़कर देखना है, या कह सकते हैं इन ऋषि का वास रहता है इस नक्षत्र में। वर्ण शूद्र, तो मैंने भी पहले भी आपको कई बार बताया, कलिकाल में इस वर्ण की सबसे ज़्यादा विशेषता मानी जाएगी, पूरी तरह कर्म प्रधान। इनको आप कोई बौद्धिक कार्य के लिए ज़्यादा कहेंगे तो नहीं बनेगा। ठीक है, बारहवीं राशि मोक्ष की बात करती है, लेकिन ये अपने कर्म से ही मोक्ष को पाना चाहते हैं।
ये इनका जो भी दर्शन शास्त्र में भी अगर कोई व्यक्ति जाता है तभी भी ये अपने शारीरिक श्रम से मुंह मोड़ने वाले नहीं है। तो शारीरिक श्रम को बहुत ज़्यादा महानता देते हैं, कमाल के ट्रबल शूटर होंगे। और क्योंकि ये एक मृदु नक्षत्र भी है तो अगर कोई व्यक्ति सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में भी कोई इस प्रकार का सॉफ्टवेयर बनाता है जहां पर ट्रांसपोर्ट को मदद मिलने वाली है, सिग्नल सिस्टम को मदद मिलने वाली है, तो उसके लिए भी ये नक्षत्र जातक बहुत अच्छे माने जाते हैं। गणदेव, गण इनका देव है और मैच मैचिंग के समय मुख्य रूप से वर्ण, गण, नाड़ी ये सब देखा जाता है। अगर आप इसको एक, जैसे अभी तो समझने में दिक्कत आ रही है क्योंकि ये वैदिक आ, सीधे मंत्र है, उनको जब हम ट्रांसलेट करते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है, भाई इस देवगण का क्या अर्थ हो सकता है, राक्षसगण का क्या अर्थ हो सकता है। तो उसका अगर एक सिनोनिम हम कहें आपको, जैसे वर्ण का मतलब क्या है, एस्ट्रोलॉजिकल वर्ण का मतलब है वर्किंग स्टाइल। तो अगर वर्ण दोष है तो वर और वधु वधु का जो काम करने का तरीका होगा वो भिन्न होगा। इस कारण से उन दोनों में एक कंफ्लिक्ट्स आ सकते हैं, चैलेंजेस आ सकते हैं। फिर हम अगर बात करते हैं भाई वर्ण दोष के अलावा गण दोष की, तो गण दोष क्या है, हमारा आ, हमारी जो मेंटेलिटी है, वर्किंग स्टाइल एक अलग चीज़ है, हम बैठे हुए हमारी सोच वो हमें कहीं ना कहीं गण दोष से पता लगता है। अगर गण दोष है तो पर्सन का नेचर मैच नहीं करेगा, ध्यान रखना है। गण जैसे देवगण, राक्षसगण और मनुष्यगण, तो उस प्रकार से देखिए राक्षस राक्षस का मैत्री चलेगा और राक्षस मनुष्य का भी कुछ हद तक, अगर वर मनुष्य है और वधू राक्षस है कुछ हद तक चलेगा, लेकिन और देव और राक्षस है फिर तो बिल्कुल नहीं चलेगा। तो वो ध्यान रखना है आपको, पर्सन नेचर। एक भुकूट भी माना जाता है जिसमें भुकूट दोष निकाला जाता है, वो मैच मैचिंग के दौरान देखा जाता है लव एंड अफेक्शन। अगर भुकूट दोष है तो प्रेम नहीं होगा दोनों में, क्लियर। और नाड़ी दोष जो मैं पहले भी बता चुका हूं, नाड़ी दोष देखा जाता है आ, मेडिकल या हेल्थ इशू तो नहीं आ सकते हैं। स्पेशली संतान उत्पत्ति के लिए नाड़ी दोष अगर है तो चैलेंजेस हो सकते हैं। गुण अगर ज़्यादा मिल जाते हैं तो फिर वो नया नियम जो ओवर रूट कर जाता है, फिर उस नियम को आप छोड़ सकते हैं। माने 25 से ज़्यादा गुण है, नाड़ी दोष लग रहा है, आप उसको छोड़ सकते हैं, क्लियर। तो ये ध्यान रखना है कि किस किस प्रकार से कार्य करने का तरीका है। देवगण वाले आ, की फिलॉसफी ये रहती है कि ठीक है, अब कार्य कर्म प्रधान हमारा जीवन है, लेकिन दूसरे को चीट नहीं करना है। अगर हमें कोई चीट भी करता है तो भी लीव it, छोड़ो उसको। हमें ईंट का जवाब पत्थर से देना, ये फिलॉसफी हमारी नहीं है। ये विदुर नीति के अच्छे फॉलोवर होते हैं। क्लियर होगा? क्योंकि विदुर नीति साफ कहते हैं कि भाई जो जिसने किया है उसका फल उसको मिलना ही है, जरूरी नहीं आप ही उसको दो, वो तो उसको मिलना ही है। Law of conservation of karma can never be destroyed. और जिस समय आप कंजर्वेशन को छोड़ देते हैं, त्याग देते हैं, उसी क्षण आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। ऐसा नहीं कि मोक्ष मरने के समय ही मिलेगा। अगर मेरे मन में किसी भी कार्य के प्रति अकर्म आ जाता है कि नहीं अब मुझे इसका ना तो अच्छा फल चाहिए ना बुरा फल चाहिए, तो आप जीते जी ही मोक्ष पा लेते हैं। और काफ़ी हद तक ये जो पार्ट है, बारहवां पार्ट या कहीं आखिरी ज़ोडिएक का राशि, ये इस पार्ट के बहुत नज़दीक है। क्लियर? धर्म अर्थ काम मोक्ष में भी इस राशि को बार बार इसका नाम उच्चारण किया जाता है। कह सकते हैं कि आ, सबसे स्ट्रांग, हालांकि चतुर्थ भाव को भी मोक्ष के साथ जोड़कर देखा जाता है, अष्टम भाव को भी मोक्ष के साथ जोड़कर, लेकिन जो एकाधिकार है मृत्यु या मोक्ष पर वो पाइसेस या मीन का। और इसमें कमाल की बात क्या है कि ये पार्ट शुक्र को भी बहुत प्रिय है, यानी अगर पाइसेस मजबूत है, मीन राशि मजबूत है, तो जैसे शुक्र बली है, उच्च का हो गया है, मीन राशि में शुक्र उच्च का हो जाता है, तो निश्चित रूप से आदमी सांसारिक चीजों का भी पूरा उपभोग करेगा, क्योंकि शुक्र का मतलब लग्जरी, और डिपार्चर ऑफ सोल के लिए भी उसको बड़ा ज्यादा आसानी होगी। क्लियर? फिर इसमें हम देखते हैं कि नाड़ी अंत्य, तो नाड़ी समान नहीं होनी चाहिए, नहीं तो नाड़ी दोष लगता है। प्रकृति मृदु, समान प्रकृति शुक्र के समान, कार्य करने का तरीका शुक्र के समान। ध्यान रखना है इस ग्रह का कोई और दखल नहीं है वैसे यहां पर, इतना ही ध्यान रखना है कि प्रकृति में कार्य करने का इसका तरीका कैसा है, मृदु, और उसको मुख्य रूप से मुहूर्त के लिए देखना है कि कोई ऐसे शुक्र संबंधी एंटरटेनमेंट, रति सुख आप लेना चाहते हैं, पति पत्नी में मैथुन सुख, उसके लिए नक्षत्र गोचर, इस प्रकार का कोई एंटरटेनमेंट पार्टी करना चाहिए। कोई बहुत बड़ी ऐसी पहल जिसका दूरगामी असर होगा उसको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि नक्षत्र गंडांत है तो दूरगामी असर के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। नित्य योग, शिव योग माना जाता है, क्योंकि शिव आ, दोनों चीजें, भाई अगर आपको वैभव चाहिए तो भी सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाला जो देवता है वो शिव, और प्रलय भी माना जाता, माने जी और डी जो माना जाता गॉड में डी यानी डिस्ट्रॉयर, वो महेश या शिव की भूमिका में है। तो ध्यान रखना है कि भगवान शंकर ही प्रलय लाने वाले, जहां भी ये नक्षत्र आएगा रेवती, दिमाग में ये जरूर रखना है कि उस जातक के लिए ये उपचार भी है कि हमेशा उसको प्रलय और सृजन का जो समन्वय है वो कायम रखना चाहिए। भय नहीं हो, अगर उसके मन में भय है तो यही सबसे बढ़िया उपचार है कि उसको मृत्यु पर जय करना सिखाया जाए। ऐसी कोई भी कहानियां जहां पर मृत्यु पर जय की बात आती है, चाहे वो भागवत पुराण में धुंधकारी का आख्यान है, जहां मृत्यु के जय की बात आती है, वो उसके लिए सबसे सटीक उपाय होगा। फिर इसमें तो नित्य योग शिव योग के समान इसका है। रज्जु अवरोह पाद, तो जैसे पांच प्रकार के रज्जु होते हैं, आरोह अवरोह दो श्रेणी में माने जाते हैं। तो अगर वो जैसे अवरोह पाद में ही दोनों मेल और फीमेल हैं तो फिर ये रज्जु दोष बड़ा होगा, इसके अंक कट जाएंगे। हाँ, अगर पाद समान भी है लेकिन वो अवरोह है और वो आरोह है, तो कुछ हद तक वो चीजें एक्सेप्टेबल होंगी। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई बहुत अच्छा है, हालांकि सबसे बढ़िया चीज़ तो ये कि वो अलग ही उसमें चला जाए। पाद है जैसे तो कंठ में चला जाए या शिरों में चला जाए। तो पांच प्रकार के रज्जु का माने हमारे बॉडी का रिसेप्टर वाला जो पार्ट है, जो बॉडी के मेरु रज्जु यानी स्पाइनल कॉर्ड, जो भी इंफॉर्मेशन हम रिसीव करते हैं वो सबसे पहले कहाँ जाती है, रीढ़ की हड्डी के दोनों साइड पर जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड है वहाँ। तो वो कौन सा पार्ट ज़्यादा प्रोडक्टिव है, पाद, अवरोह। अवरोह यानी निचला हिस्सा, पैरों के निचले हिस्से की तरफ। पक्षी खैर मुतिया बाज, इसको एक छोटा बाज माना जाता है और ये बहुत ज़्यादा घने जंगलों में नहीं रहता है ये वाला बाज, छोटा होता है और छोटी चिड़ियों को पकड़ने के लिए जाना जाता है और शक्ति स्फूर्ति, मुख्य रूप से हम आत्मविश्वास से भरा इसको मानते हैं इस बाज को। तो ये सिंबल के रूप में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। यहाँ जितनी भी बात चल रही है सब इस nakshatra को प्रिय है, तो आपको भी कहीं ना कहीं इन सिंबल्स का इस्तेमाल डायरेक्टली इनडायरेक्टली करना चाहिए। बात करते हैं गुण, तो सत्व गुण इसका है, सत्व, रज और तम। हालांकि देखकर ऐसा लगता है कि भाई प्रलय और सृजन की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं सत तमस के पास जाना चाहिए, लेकिन नहीं, इनकी कार्यशैली है पूरी तरह से सत्व। भाई मीन राशि वैसे भी जल तत्व राशि है और बृहस्पति के रोमांटिक फेस की बात करती है और शुक्र को बड़ा स्थान प्रिय है। तो ध्यान रखना है, धनु राशि और मीन राशि में जमीन आसमान का फर्क है। धनु राशि एक ब्राह्मण है, लेकिन वो एक ऐसा ब्राह्मण जो राजा के राज दरबार में काम करने वाले राजपुरोहित के समान, यानी कुछ कुछ क्षत्रिय गुण समान। और मीन राशि ठीक है, एथिक्स में, मोरल में ब्राह्मण है वो, लेकिन वो शुक्र का फेवरेट प्लेस है। तो ये नहीं भूलना चाहिए कि उसको जीवन में एक प्रेम भी चाहिए, लग्जरी भी चाहिए, वो ध्यान रखना, वो दिखता भी है, लेकिन कभी भी सत्व गुण से वो हटेगा नहीं। अकर्म के बहुत ज्यादा नजदीक रहता है। अकर्म यानी कर्म तो करता है, उसके फल की बहुत ज्यादा इच्छा नहीं है। प्रक्रिया, भरण या जो नर्सरिंग नेचर इनका होता है, तो चीजों को एकत्र करना या भरण पोषण करना, वो इसका, इस नक्षत्र का सामान्य स्वभाव माना जाता है। विंशोत्तरी स्वामी, विंशोत्तरी स्वामी है इसका बुध। आपका जन्म जब आपको हुआ है मीन राशि में 16 डिग्री 40 मिनट से थोड़ा ही ज्यादा चंद्रमा है, तो लगभग आपको 17 वर्ष की बुध की महादशा मिलेगी। और ये कैसे अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा, प्राणदशा निकालते हैं, वो आप हमारे ग्रहों के गणित वाले प्लेलिस्ट में जाकर उसको ढूंढ सकते हैं। आपको पता लग जाएगा कि इसको मैथमेटिकली कैसे कैलकुलेट किया जाता है। काल पुरुष नर अंग, तो टखना या पांव, वैसे भी मीन राशि का संबंध हमारे पैरों से होता है। काल पुरुष की कुंडली में 12वीं राशि, तो ये पार्ट ज़्यादा प्रोएक्टिव है, इसमें दोष हो सकता है अगर कोई इस प्रकार का दुश्मन बैठे हैं आपस में, कोई ग्रहण दोष लगा हुआ है। दृष्टि, चेतन स्तर अंध, आंखों से एनालाइज करने की इनकी फिलॉसफी नहीं है कि भाई हम आंखों से ही दूसरे को जांचते हैं कि भाई हाँ ये व्यक्ति कैसा है, तो ये आंखों आंखों का मंदा इस्तेमाल करते हैं या कहीं आंखों के जरिए एनालाइज नहीं करते। उनकी जो कार्य करने का तरीका है कि कार्य वो कैसा कर रहा है, उस प्रकार से उसको एनालाइज करते हैं। वनस्पति महुआ, तो इस वनस्पति के चाहे फल चाहे वृक्ष, हालांकि बहुत अब कम दिखता है महुआ का पेड़, नहीं तो महुआ पहले भारत के करीब करीब पूरे क्षेत्र में ये देखा जा सकता था। तो महुआ अलग अलग प्रकार से इस इसके तेल से कई प्रकार के स्किन डिजीज़ का भी इलाज होता है, जो कुछ ना कुछ इसके विंशोत्तरी स्वामी बुध का एक प्रकार से कार्य भी है, त्वचा का कारक माना जाता है बुध, तो उसके तेल का उपयोग होता है। और भी बहुत उपयोग है महुआ, कई प्रकार के रेयर मिनरल उसके अंदर होते हैं शरीर को पुष्ट करने के लिए, और इससे अल्कोहल वाइन भी बनाया जाता है और एक बहुत अच्छा प्रिजर्व प्रिजर्वेटिव माना जाता है। तो कई प्रकार के मेडिसिन पर्पस में भी इसका इस्तेमाल होता है महुआ का। तो आप इसको कहीं ना कहीं इसके चाहे इसके ड्राई फ्रूट्स भी मिलते हैं, माने इसका जो फल है जो थोड़ा थोड़ा मीठा होता है उसको सुखाकर इसके ड्राई फ्रूट्स के तरह भी इसका इस्तेमाल होता है, वो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। रंग भूरा, ध्यान देना है। राशि की अगर बात करते हैं, मीन राशि को कुछ कुछ जैसे वाटर कलर या सी कलर जैसा होता है, ओशियन कलर, वो प्रिय है, लेकिन ये कहीं ना कहीं ब्राउन कलर की बात करता है। रेवती नक्षत्र, तत्व आकाश, सार्वभौम्य, इसके राशि स्वामी से काफी हद तक मैच, क्योंकि बृहस्पति का तत्व हम आकाश मानते हैं, तो उसके साथ संबंध बनता है। योनि गज स्त्री, तो एक गज है और आपको पता है गज की जब हम बात करते हैं तो परिवार से बड़ा उसको लगाव रहता है गज को। स्पेशली ये फीमेल एलिफेंट की बात कर रहा है, जो परिवार की मुखिया भी होती है, और ये बहुत दूर से कम्युनिकेट करने के लिए जाने जाते हैं एक दूसरे के साथ, परिवार की रक्षा करना और पूरा ताकत अपने परिवार की रक्षा में लगा देना, और कहीं ना कहीं गज एक साहस शौर्य उसकी भी बात करता है। तो वो योनि का जो आ, काम करने का तरीका है, जो भी योनि में स्वरूप आएगा वो जातक में रिफ्लेक्ट होगा ही होगा। लेकिन गज सा, सामान्यतः क्रूर नहीं माने जाते हैं, बलशाली हैं, बलिष्ठ हैं, क्रूर नहीं माने जाते हैं। तो ये बात ध्यान रखनी, इतना बल होने के बाद भी इस बल को बड़े नियंत्रित रूप से इस्तेमाल करते हैं। कहते हैं कि किसी स्त्री के लिए अगर ये वाला पार्ट पड़ता है तो वो अच्छा माना जाता है। जैसे कहते हैं भाई हम प्राय किसी के भाई सुंदर स्त्री की चाल कैसे हो, कहते हैं जी सुंदर स्त्री की चाल हिरणी की तरह हो, ऐसा मतलब फिल्म वा, फिल्म इंडस्ट्री वालों ने सिखा दिया। लेकिन हमारा जो बाय द बुक अगर चलते हैं, रेफरेंस बुक, तो शास्त्रीय बुक या कहीं ज्योतिषी बुक कहते हैं कि हमारा डील डॉल, हमारा चाल एक अच्छी स्त्री के लिए उसको गजगामिनी माना जाता है। उसका चलने का तरीका एक हथनी के समान होता है, ना कि हिरणी के समान, एक अच्छी स्त्री के लिए। तो वो ध्यान रखना है। कार्यशैली नम्र संतुलित, क्लियर होगा। तो नम्र होकर संतुलित कार्य करने का तरीका है। कुछ कुछ ये पाइसेस जो है वो कर्क की सम, समान भी जान पड़ता है। कर्क का भी स्वभाव एकदम मृदु मीठा स्वभाव है, तो ये भी मीठा। तारा संख्या बत्तीस, तो कई ज्योतिषविद इसको एक नगाड़े के स्वरूप में देखते हैं, कई इसको अपोजिट फिश के रूप में देखते हैं। कोई यात्रा करनी है आपको, शोभन योग, तो जब नक्षत्र गोचर हो रहा है, चंद्रमा रेवती नक्षत्र में है और वार पड़ रहा है सोमवार, तो ऐसा कोई कार्य आप शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है जिसके दूरगामी परिणाम हो वो इस नक्षत्र में प्राय नहीं करने चाहिए। जैसे आज अभी आपको रिजल्ट मिल गया, छोड़, वो तो किए जा सकते हैं। और स्पेशली इसके चौथे चरण में अगर गोचर हो तो ना शुरू करें। सर्वार्थ सिद्धि योग, सभी कार्य आपके सफल हों, जो जातक का स्पेशली जिस जातक का रेवती नक्षत्र है, तो चंद्रमा का गोचर है और गुरुवार या शुक्रवार है, तो सभी कार्य करने के लिए उसके लिए अच्छा योग है। अमृत योग जनरली हम तब देखते हैं कि जब कोई हमें जांच करने के बाद कोई रिजल्ट मिलने वाला है, क्लियर, तो ध्यान देना है कोई ऐसा रिजल्ट हमें मिलने वाला है और हम पॉजिटिव चाहते हैं वो रिजल्ट, तो फिर अमृत योग में उसको देखते हैं। तो शुक्रवार के दिन चंद्रमा का गोचर अगर रेवती नक्षत्र में है तो वो अमृत योग माना जाएगा। उत्तम योनि मिलान नक्षत्र, इस नक्षत्र जातकों का सोचने का तरीका एकदम मैच करता है भरणी नक्षत्र जातकों के साथ, जो गज योनि और अतिशत्रु योनि नक्षत्र है पूर्व भाद्रपद और धनिष्ठा नक्षत्र, जो सिंह योनि है। मैं दोबारा क्लियर कर रहा हूं, सिंह योनि के साथ बैर है गज का, व्याघ योनि के साथ या बाघ योनि के साथ बैर नहीं मानना है। सूर्य गोचर, सूर्य संबंधित कोई इस प्रकार का प्रयोग, सूर्य कमजोर पड़ रहा है इस नक्षत्र जातक के लिए, तो फिर आप 30 मार्च के लगभग सूर्य इसमें प्रवेश करता है तो उसके आसपास कोई ऐसा आप सर्वार्थ सिद्धि योग देखते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा आपको। तो आपको सूर्य संबंधी प्रयोग करना चाहिए। चंद्रमा व तिथि, इसी प्रकार से चंद्रमा अगर इस नक्षत्र में कहीं कमजोर पड़ रहा है तो चंद्रमा इस नक्षत्र के साथ संबंध बनाता है भाद्रपद मास के अंतिम 9 दिन, सितंबर माह में पड़ता है, और पूर्णिमा तिथि इसकी मानी जाती है इस नक्षत्र की। नक्षत्र समायोजन यानी नक्षत्र को किस प्रकार से कोई भी व्यक्ति समझ सकता है भाई नक्षत्र का, रेवती नक्षत्र कैसा उसका कार्य करने का तरीका है। देव अंग रक्षक रूप, तो एक तो उनके देवता पुषाण आदित्य को, मीठा स्वभाव है इनका, तो अंगरक्षक रूप में सदैव हमारे साथ रहने वाले। मत्स्य केतु स्वरूप, तो केतु की यहां बात आ रही है तो थोड़ा ये भी ध्यान रखना है कि मोक्षा वाला पार्ट रहेगा मन में ना हमेशा ही, चाहे वो किसी भी विषय पर बात करे, एक ये विषय तो रहेगा ही, डिटैचमेंट, मोक्षा। बुद्धि का ग्रह बुध, क्योंकि विंशोत्तरी स्वामी बुध है तो हालांकि बुध की नीच राशि है, बुध यहां सिटिंग में ना हो, थोड़ा ये ध्यान रखें। अगर बुध यहां सिटिंग में है तो नीच भंग होना चाहिए बुध का, नहीं तो फिर कमजोर हो जाएगा बुध। फिर पहली दशा में जो आपको ग्रह मिल गया वो नीच का है, गड़बड़ हो जाएगी। तो ये ध्यान रखना है कि बुद्ध और बुद्धि और ज्ञान में एक प्रकार का कंफ्लिक्ट है, और दोनों ही, हालांकि दोनों जेंटलमैन है, गुरु भी और बुद्ध भी, लेकिन कुछ मामले में बुद्ध को गुरु की फिलॉसफी पसंद नहीं है और गुरु को बुद्ध की फिलॉसफी पसंद। बात भी सही है। वैसे हम सब ज्ञान के ही पुजारी हैं, हम सब ज्ञान की बात करते हैं कि भाई हाँ ये ज्ञान, ये रिटर्न, ये जो भी चीज़ें एग्जिस्ट करती है, एग्जिस्टिंग नॉलेज की बात करते हैं। लेकिन बुद्ध बात करता है जो एग्जिस्ट नहीं करता है लेकिन वो इनफाइनाइट, वो बड़ा कठिन है, वो दिखाई नहीं देता। इसलिए बुद्ध को हम astrology में भी ज़्यादा समय नहीं देते, कहते हैं बुद्ध है ठीक है, वो तो जैसा वो मन ग्रह कहेगा वो वैसे कर देगा। असल में ऐसा नहीं है, बुद्ध कई मामले में बृहस्पति से भी आगे निकल जाता है। अगर बुध एक्टिव होना शुरू कर जाए तो फिर बृहस्पति उसके आसपास भी नहीं रह जाता है, क्योंकि भगवत गीता स्वयं कहती है कि मैं जितना जितना ज्ञान हमने लिया है ग्रंथों से, जितने भी ग्रंथ हैं, वेद पुराण, अगर आपका तत्व ज्ञान आपको या ब्रह्म ज्ञान आपको हो जाता है तो सारा ज्ञान दशमलव जीरो एक प्रतिशत है जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है, बस इतना ही माना जाएगा। उसको नब्बे नब्बे तो बहुत दूर की बात, उसको पाँच दस परसेंट भी नहीं माना है, कुछ दशमलव, जैसे कहते हैं महासागर में कुछ बूंदें, उतना ही ज्ञान जो एग्जिस्ट करता है फिलहाल अर्थ में, वो उसको मानना है। तो बुद्ध तो अनंत की बात करता है, बुद्ध हमारी बुद्धि को सौ प्रतिशत एक्टिव करने की बात करता है, इसलिए इसमें एक प्रकार का कंफ्लिक्ट है, विरोधाभास रहता है। ज्ञान रूप बृहस्पति शांत प्रेमी के रूप में भी, तो वो भी थोड़ा ध्यान देना है, क्योंकि ये एक शुक्र का फेवरेट प्लेस है। तो इन सब सब चीजों को और मिला दें तो एक ऐसा व्यक्ति किसी भी प्रकार से ध्यान रखना है, यहाँ पर कोई भी ऐसा विषय नहीं कि भाई वो बहुत एग्रेसिव है, बहुत मीठा है, मिलनसार है, क्लियर, क्योंकि अंगरक्षक की जहां बात आती है, पद पद पर आपकी सुरक्षा करने वाला देवता इसका है, बड़ा शुभ माना जाता है। पुषाण आदित्य, मत्स्य है, मत्स्य का सिंबल बड़ा शुभ माना जाता है, और बुद्धि का ग्रह बुध आ रहा है, ज्ञान का देवता बृहस्पति आ रहा है, तो इस नक्षत्र का समायोजन। बात करते हैं नक्षत्र पद की। ये सब गुण उसके अंदर होंगे, लेकिन जो एग्जीक्यूट करेगा चीजों को, जो इंप्लीमेंट करेगा, उसमें थोड़ा थोड़ा अंतर दिखाई देता है कि यार ठीक है, मुख्य रूप से सोच तो ये है, लेकिन ये एग्जीक्यूट थोड़ा अलग प्रकार से कर रहा है, ये अलग, क्योंकि नवमांश अलग अलग हैं, तो जो चार चरण हैं उनमें अंतर आता है इनके नवमांश के कारण। तो मीन राशि 16 डिग्री 40 मिनट से 20 डिग्री तक है, ये धनु नवमांश में मिलता है। अब ये मीन वैसे बृहस्पति का रोमांटिक फेज रिप्रेजेंट करता है, जो शुक्र को सबसे प्रिय है, लेकिन यह आ जाता है धनु नवमांश। धनु को कहा जाता है बृहस्पति का क्षत्रिय रूप, राजा के दरबार में काम करने वाला राजपुरोहित, सही को सही कहना, गलत को गलत कहने का मादा रखता है, बिना किसी झगड़े के, ये जरूर ध्यान रखना है। वाणी में थोड़ा कठोर लगता है, लेकिन कोई झगड़ा नहीं, कोई कटुवचन नहीं, उत्साही है बहुत, उदार, परोपकारी, प्रसन्नचित्त, उद्देश्य पूर्ति में लगा रहना, इस प्रकार का उसका कार्य करने का तरीका है। तो काल पुरुष की कुंडली का या कहें जब कभी रेफरेंस लेना है तो मेष लगन का ही रेफरेंस लेना है। कोई भी लग्न आप स्टडी करें, वृषभ लगन, मिथुन लगन, आपको ये जरूर देखना है कि मिथुन लग्न अभी बन गया है, काल पुरुष की कुंडली में ये कहां पड़ता है, तृतीय भाव में, उसकी प्रॉपर्टी वहां ज्यादा डोमिनेट करेंगी। कम्युनिकेशन, बुध अगर अच्छा है तो कहना ही क्या मिथुन लग्न की कुंडली में, वो इस चीज को प्रभावी ढंग से इंप्लीमेंट करता है। तो हम रेफरेंस किसका लेंगे? सदैव मेष लग्न का। मीन राशि 20 डिग्री से 23 डिग्री 20 मिनट तक, याद रखना है चंद्रमा 20 डिग्री से थोड़ा एक्सीड कर गया है तो मकर नवमांश लग गया है। कब कहां तक रहेगा मकर नवमांश? 23 डिग्री 20 मिनट तक मीन राशि में। अब मकर काल पुरुष की कुंडली में पड़ता है दशम भाव में। तो मकर राशि का क्या नेचर है? कमांडर को बड़ी प्रिय है मंगल, मंगल की ये उच्च राशि मानी जाती है मकर राशि। तो ये कर्म पूरी तरह से कर्म प्रधान है और थोड़ा अनुशासन की भी बात करता है। शौर्य आगे से दिखने में मेष की तरह जान पड़ता है, वो अलग बात है, उसका पिछला हिस्सा पानी में रहने वाला एक क्रोकोडाइल के समान है। तो यथार्थवादी है, बड़ी प्रैक्टिकल सोच होती है, व्यवहारिक व्यवस्था कुशल, वो तो हो गई दशम भाव व्यवस्था में एकदम माहिर है। प्रबंध पटु, कोई भी इनको मैनेजमेंट का कार्य दिया जाए बड़े पटु होंगे, वाकपटु, समय परक, क्लियर हो गया। तो कोई भी ऐसा जो समय के अनुसार कोई भी साइंस है उसको एक्सेप्ट करने की बात करेंगे, अंधविश्वास से दूर। तो वो यानी क्वालिटी वही रहेंगी, ध्यान रखना है। एग्जीक्यूट करने में फर्क कहां आ रहा है? नवमांश के कारण। तो ये अपने दिमाग में रखना है कि अगर हम राशि के स्वभाव को भी, इनफैक्ट अगर आप भृगु संहिता भी अच्छे से जान लिया आपने, अच्छे से पढ़ लिया अपने ग्रह के बारे में, तो भी आप इसके नवमांश को तुरंत समझ जाएंगे, हाँ कि भाई ओवरऑल जो एनर्जी आ रही है वो ये वाली है, नक्षत्र समायोजन। इसको एग्जीक्यूट ये चार अलग अलग तरीके से कराना है, एनर्जी वही रहेगी, एनर्जी चेंज होने वाली नहीं है, इसमें कोई क्रोधाग्नि नहीं है। धनु नवमांश में थोड़ा सा ये जरूर है कि वो थोड़ा सा थोड़ा सा दिखने में राजसी सा लगता है कि राजा के दरबार में, लेकिन एग्रेशन यहां कहीं नहीं है। क्लियर? कुंभ नवमांश, अब कुंभ नवमांश shani का बड़ा प्रैक्टिकल भी कह लीजिए और प्रॉफिटेबल रूप माना जाता है, लिबरल फॉर्म ऑफ सैटर्न। बहुत बड़ा फर्क है मकर और एक्वेरियस में, यानी कैप्रिकॉर्न और एक्वेरियस में बहुत बड़ा फर्क है। कैप्रिकॉर्न में मंगल का स्वरूप विद्यमान है, मंगल की फेवरेट प्लेस है वो, लेकिन एक्वेरियस तो कहता है अगर किसी शत्रु से भी लाभ आ रहा है आने दो, झगड़ा नहीं है।
तो ये ध्यान रखना है कब ये होगा कुंभ नवमांश, जब चंद्रमा आपका 23 डिग्री 20 मिनट से 26 डिग्री 40 मिनट तक है। तो मानवतावादी, तो लाभ दृष्टि हर चीज में, संवेदनशील, साहित्य कला से लाभ, समानता के पक्षधर। तो मैंने बोला ना, shani का श्रम और रोजगार मंत्रालय का जो एक रोल है कि भाई रोजगार मंत्रालय के अधिपति हैं shani, वो ज्यादा सटीक दिखाई देता है कुंभ राशि में, इकट्ठा करने की बात करने वाला। तो एग्जीक्यूट करेगा ये इस प्रकार थर्ड नवमांश वाला कुंभ नवमांश के जरिए। फिर आता है चौथा चरण, जिसको गंडमूल माना जाता है। हालांकि ये नवमांश इनका भाई मीन राशि में मीन नवमांश पड़ रहा है तो वर्गोत्तम हो गया एक प्रकार से, लेकिन अपने लिए तो बहुत बढ़िया है ये जातक के लिए, लेकिन जातक के जो माता पिता हैं उनको कहीं ना कहीं ये नुकसान पहुंचाने वाला होता है। गंडमूल का मुख्य रूप से दोष परिवार के लोगों को लगता है, अपने लिए जातक को कोई ऐसा कमी नहीं करेगा वो अपने लिए, माने जब वो बड़ा हो जाएगा तो उसके पास सभी प्रकार का बल रहेगा। मीन राशि 26 डिग्री 40 मिनट से 30 डिग्री तक, ये ध्यान रखना है कि ये गोचर में भी अवॉइड करते हैं कि जब कभी भी आप चंद्रमा का गोचर देख रहे हैं, रेवती नक्षत्र में ये पड़ रहा है, तो शुभ कार्य हम जनरली इसमें त्याग देते हैं। दिवा स्वप्नी, खूब स्वप्न देखने वाला और कल्पना बड़ी अच्छी होती है। अगर उनको एक अच्छी दिशा मिल जाए, बढ़िया लेखन कला के जो नक्षत्र इस, यानी इस नक्षत्र में एक तो प्लेसमेंट अच्छे ग्रहों की मिल जाए, इसको चंद्रमा बैठ जाए, साथ में बृहस्पति बैठ जाए, बुध स्वग्रही हो जाए, यानी कन्या राशि में बैठ जाए उच्च का होकर, तो कहना ही क्या। तो फिर उस पूरी शक्ति को वो इस प्रकार की लेखनी लिखेगा जहां मृत्यु पर जय करने की बात करेगा। आध्यात्म में रुचि, कला व ज्ञान का मिलन, संग दोष भय। अब संग दोष भय दो प्रकार से देखना है। एक तो भाई जो इनके, क्योंकि नक्षत्र गंडा अंत है या कहें गंडमूल का विशेष असर है, तो जो साथ में रहता है उसको भय रहता। दूसरा, माता पिता के जल्दी चले जाने से अगर इसकी kundli में ग्रह बहुत निर्बल है तो इसको भी आ, संगत का बुरा असर पड़ सकता है। तो थोड़ा सा ये पार्ट संभाल कर चलना चाहिए। बात करते हैं स्थान। हम इन स्थानों को अपने प्रोफेशन से भी जोड़कर देख सकते हैं, या कभी ऐसे जगह घूमने का भी मौका मिले। हालांकि कुछ स्थान ऐसे हैं जो रमणीय नहीं होते हैं, मन के मुताबिक लुभावने नहीं होते हैं, लेकिन वो इस नक्षत्र को प्रिय हैं। यातायात परिवहन स्थान, कोई भी ऐसे स्थान जो कोई जैसे कोई ऐसा म्यूजियम है जहाँ पर ट्रैवल के बारे में बताते हैं, ट्रेन का कोई पुराना रेल संग्रहालय, और कोई भी ऐसा ट्रांसपोर्ट म्यूजियम, कोई भी ऐसा जहाँ कोई चलायमान चीज़ें हैं।
चाहे वो कोई टॉय म्यूजियम भी है जहाँ ट्रांसपोर्ट पर आधारित कोई चीज़ है, रेल पटरी है, सड़क, विमान क्षेत्र, समुद्र, नदी, नौका, कोई ऐसा बोटिंग वाला क्षेत्र है, यातायात पाठशाला है कोई जहाँ पर हमें ट्रेनिंग दी जाती है, कोई ट्रांसपोर्ट ट्रेनिंग दी जाती है, या कोई ऐसे स्कूल है जहाँ आपको ड्राइविंग सिखाई जाती है, जहाँ आपको आ, इस प्रकार के कोई भी कार्य जो ट्रांसपोर्ट से संबंधित है, तो इसके एक स्थान माने जाते हैं। व्यवसाय, किसी भी प्रकार का यातायात परिवहन कार्य ये जातक करता है। स्थान परिवर्तन का कार्य भी, कोई ऐसा कि किसी को स्थान इधर से उधर भेजना है, कि कोई ऐसा उसने एजेंसी ले रखी कि जहाँ पर उसको विदेश भेजने का कार्य है, कि वो कोई आ, क्योंकि बारहवें भाव का संबंध फॉरेन लैंड के साथ भी होता है, फॉरेन लैंड, फॉरेन पीपल, तो कोई टॉफेल आइलेट्स को क्लियर करवा कर आपको विदेश में भेजता है, ऐसा कोई भी कार्य वो इसमें माना जाता है। सभी चर आनंद जो जल्दी जल्दी बदलते हैं, इस प्रकार के आनंद, कोई इस प्रकार की इंडस्ट्री जहाँ शॉर्ट टर्म कोई इस प्रकार के एंटरटेनमेंट प्रोग्राम होते हैं, कोई इस प्रकार की थ्री डी मूवीज़ दिखाई जाती हैं, तो वो सब भी इसमें माना जाता है। लेकिन मुख्य रूप से इस चार आनंद में हमें ट्रांसपोर्ट को शामिल करना है। क्लियर? कई प्रकार के इस प्रकार के म्यूजियम हैं या कह लीजिए इस प्रकार के एग्जीबिशन है जहाँ कहीं ट्रेन में बैठकर या कोई इस प्रकार के मूविंग व्हीकल में बैठकर कोई इस प्रकार का दर्शन कराया जाता है कि भाई ये दर्शन है, तो उससे भी जातक जुड़ा हो सकता है। सम्मोहन करता, बारहवें भाव के साथ संबंध है, तो निश्चित रूप से ये जो भी मोक्ष दर्शन है या सम्मोहन विद्या, इसके अच्छे जानकार माने जाते हैं। कल्पना, काल्पनिक लेख, कविता, तो बहुत अच्छी कल्पना इनकी शक्ति होती है। मृत्यु दर्शन शास्त्री, तो ऐसी कोई भी दर्शन जहां मृत्यु से मोक्ष की बात की जाए, मृत्यु से भय की बात ना की जाए। सॉफ्टवेयर निर्माण, स्पेशली वो सॉफ्टवेयर जो बहुत ज़्यादा चेंजेबल चीज़ों पर बात कर रहा है कि भाई कोई ऐसा आइदर ट्रांसपोर्ट गेम है, कोई ऐसा ट्रांसपोर्ट सिग्नलिंग सिस्टम के लिए आप कोई काम करते हैं सॉफ्टवेयर में। और भाषाविद, एक भाषा से दूसरी भाषा बदलना, क्योंकि ये बारहवें भाव के साथ संबंध बनाता है। विदेशी भाषा या स्थान जानकार, दूसरे स्थानों के बारे में जानने वाला, जहां रहता है उससे ज़्यादा दूसरे स्थानों को जानने वाला। उपचार, अगर इस नक्षत्र की स्थिति कमजोर दिखाई देती है तो क्या उपचार किया जाए? तो आइदर आप पुषाण आदित्य देवता को भजे, हालांकि ये सभी आपके लिए प्रयोग हैं, जितने वनस्पति हैं, कोई पक्षी है, उसका कहीं ना कहीं ध्यान करना, उसके बारे में जानकारी एकत्र करना। फिर भी विष्णु सहस्त्र नाम का, विष्णु के जो हजार नाम है, अगर वो हम याद कर लें तो बहुत बढ़िया है। मत्स्य पुराण का अगर हम कभी पठन पाठन करें, उसको धारण करें, स्पेशली प्रलय और सृजन का कोई ऐसा पौराणिक ऐसा कोई मिलता है, उसको हमें पढ़ना चाहिए।
पर धर्म पर जाति सम्मान, ध्यान देना, बारहवां भाव फॉरेन कंट्री फॉरेन पीपल हैं, किसी भी प्रकार से इसको बलि करना है तो हमें पर धर्म पर जाति का सम्मान करना है सदैव, कि नहीं नहीं, जहां जिस भी के मन में ये भावना आ गई कि नहीं मेरी जाति सर्वश्रेष्ठ, मेरा धर्म सर्वश्रेष्ठ या मैं सर्वश्रेष्ठ, खत्म, उसको कभी बारहवें भाव का सुख नहीं मिल सकता है। उसका सोल डिपार्चर बड़ा टफ होता है, बड़ा कठिन होता है प्राण निकलना, इसलिए बड़ा इजी रखना चाहिए, गो इजी। हम प्रायः दूसरे को धर्म सिखाने की बात करते हैं, अपने धर्म का पालन करना चाहिए और दूसरे का अगर वो आपसे रिक्वेस्ट करता है तो उसको मार्ग दिखाना चाहिए, लेकिन दूसरे को भय भय नहीं करना चाहिए धर्म के लिए कि भाई तू ये कर रहा है तो गलत तरीका है, इसका हमें ध्यान देना। जब उसका मन स्वयं के लिए करेगा, लालालित लालायित होगा वो कार्य के लिए, तो फिर वो स्वयं अपना रास्ता चुनेगा। तो ये ध्यान देना कि भाई एक एक तो होता है किसी को एक एडवाइस देना, एक होता है किसी पर आदेश कमांड, तो वो तरीका नहीं। एडवाइस फिर भी हम दे सकते हैं कि भाई ये मुझे ऐसा लगता है, शायद आप ये भी करके देख सकते हैं, लेकिन कमांड ये तू कर रहा है गलत है, ये नहीं। तो ध्यान रखना है, इसका विशेष रूप से ध्यान रखना है कि पर धर्म पर जाति का कोई निरादर ना हो जाए। उदाहरण, इन उदाहरणों के बारे में थोड़ा स्टडी करें तो काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाती हैं। डॉक्टर हेडगेवार जी, जो जिन्होंने मेडिकल की पढ़ाई की और बड़े ज़्यादा मतलब इनका जो दर्शन रहा पूरी तरह से वो मृत्युजयी दर्शन माना जाता है कि मृत्यु पर जीत दिलाने वाला दर्शन। तो ऐसी मोटिवेटेड इन्होंने, क्योंकि पिता जैसे कर्मकांडी रहे, अच्छा वेद पुराणों के जानकार रहे पिता, तो इनके पिता इनकी इच्छा थी भाई ये डॉक्टर बने तो डॉक्टर बने, लेकिन उसके बाद पूरी तरह अपना जीवन एक प्रकार से निस्वार्थ भाव से देश को समर्पित कर दिया। आपने सुना और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस की स्थापना डॉक्टर हेडगेवार जी ने की थी। तो इनके जीवन को पढ़कर भी हम काफ़ी हद तक इस nakshatra के स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं कि भाई जीवन में कभी ऐसा नहीं कि भाई कोई कमी रही, लेकिन जीवन शुरुआत से ही एक मृत्यु दर्शन या मोक्ष दर्शन की तरफ बड़ा ज़्यादा इंक्लाइंड रहता है। फिर लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी का भी लगभग ऐसा ही जीवन है कि भाई बड़े बड़े टाटा बिरला को बनाने में कहते हैं इनका कहीं ना कहीं श्रेय जाता है, क्योंकि उन्होंने जो कहते हैं भाई पूर्ण स्वराज्य या स्वराज्य या अपने स्वदेशी मिशन के लिए बहुत कार्य किया।
और जगह जगह मांग कर कि देश के लिए हमें कुछ इकट्ठा करना चाहिए। और इनके इनके वाद में, इनके बातचीत में ऐसी शक्ति होती थी, महिलाएं अपने मंगलसूत्र तक इनको दान दे देती थी कि देश के लिए ध्यान दिया। और उसी एकत्रण करके धन से उस समय भारत को अच्छे इंडस्ट्री की बड़ी ज़रूरत थी जो स्वदेशी का प्रचार करें, तो उन्हीं के धन से कई इंडस्ट्रीज लगाई गई। इनफैक्ट कह सकते हैं कि टाटा बिरला को पहला एक्सेलरेशन देने वाले लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ही थे। तो लेकिन वो पूरी तरह से इनके सोच, क्योंकि जब आदमी के मन में परमार्थ आता है तो इतना धन इकट्ठा इकट्ठा करने के बाद तो ये आप समझ सकते हो उस जमाने में कई करोड़ रुपए का एकत्रण हो गया था, लेकिन कभी अपने लिए नहीं रखा। अंत समय तक अपने प्राण भी कह सकते हैं देश के लिए ही न्योछावर कर दिए। मतलब बोलते बोलते भी इनके लंग्स में कुछ दिक्कत आ गई थी। तो लॉर्ड कर्जन, हालांकि भारतीयों की दृष्टि से इनको अच्छा तो नहीं माना जा सकता, व्यक्तिगत जीवन के लिए अपने अच्छे होंगे, क्योंकि इनके माइंड में एक रेसिज्म की भावना बहुत थी, भारतीयों को किसी तरह आपस में लड़ाया जाए, तो इनका भी कहीं ना कहीं ये नक्षत्र रहा। लेकिन हाँ, अपने जीवन के लिए, अपने लोगों के लिए इनका दर्शन कुछ कुछ इनको बलि माना जाता है। वहाँ के जो लोग हैं बहुत इनका गान करते हैं कि बहुत अच्छा व्यक्ति रहा। अभिनेता देवानंद, तो देवानंद जी का भी इस नक्षत्र प्रभाव दिखाई देता है। मार्क ट्वेन, तो मार्क ट्वेन जो एक प्रसिद्ध अमेरिकी लेखक कवि रहे, इनकी भी रचनाओं में कहीं ना कहीं मोक्ष जय यानी मोक्ष पर जीत हासिल करने की बात होती है, तो वो साफ साफ देखा जा सकता है। मिर्जा गालिब, मिर्जा गालिब पर भी गंडमूल नक्षत्र का प्रभाव दिखाई देता है। भाई पिता जन्म के कुछ समय के बाद ही देहावसान हो गया, चाचा जो जिन्होंने इनको पाला उनका भी जल्दी ही देहावसान हो गया, उन्हीं की पेंशन से इनका जीवन यापन चला। और इनके जीवन में भी यात्राएं बहुत रही, मतलब आगरा से कलकत्ता, दिल्ली से कलकत्ता जाते ही रहे, जाते रहे। और कवि रचना में आप समझ सकते हैं इनकी छोटी छोटी लाइनें भी एकदम कई दफ़ा संस मतलब हमारे लौकिक संसार से सीधे पारलौकिक संसार तक हमें जोड़ देती हैं। तो ये था रेवती नक्षत्र के बारे में ज्योतिषीय जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमने पूरा प्रयास किया कि कोई भी त्रुटि ना हो, लेकिन फिर भी अगर कोई भाषा में या कुछ ऐसी त्रुटि रही हो तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भृगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।